मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, कबीर दास जी के कुछ दोहे अर्थ सहित आपको सुनाएँगे। ते दिन गए अकारथ ही, संगत भई न संग, प्रेम बिना पशु जीवन, भक्ति बिना भगवंत। कबीरदास जी कहते हैं कि अब तक जो समय गुजारा है वो व्यर्थ गया, न कभी सज्जनों की संगति की और ना ही कोई अच्छा काम किया। प्रेम और भक्ति के बिना इंसान पशु के समान है और भक्ति करने वाला इंसान के हृदय में भगवान का वास होता है। तीर्थ गए से एक फल, संत मिले फल चार, सतगुरु मिले अनेक फल, कहे कबीर विचार। तीर्थ करने से एक पुण्य मिलता है, लेकिन संतों की संगति से पुण्य मिलते हैं और सच्चे गुरु को पालने से जीवन में अनेक पुण्य मिल जाते हैं। साधु ऐसा चाहिए जैसा सूप सुभाय, असार सार को गही रहे थोथा दे उराय। कबीरदास जी कहते हैं कि एक सज्जन पुरुष में सूप जैसा गुण होना चाहिए। जैसे सूप में अनाज के दानों को अलग कर दिया जाता है, वैसे ही सज्जन पुरुष को अनावश्यक चीजों को छोड़कर केवल अच्छी बातें ही ग्रहण करना चाहिए। जिन घर साधु न पूजिए, हरि की सेवा नाही, अते घर मर घट जानिए, भूत बसे तिन माही। कबीरदास जी कहते हैं कि जिस घर में साधु और सत्य की पूजा नहीं होती है, उस घर में पाप बसता है। ऐसा घर तो मरघट के समान है, जहां दिन में ही भूत प्रेत बसते हैं। कबीरा सोई पीर है जो जाने पर पीर, जो पर पीर न जानही सो का पीर में पीर। कबीरदास जी कहते हैं कि जो इंसान दूसरे की पीड़ा और दुख को समझता है वही सज्जन पुरुष है।
और जो दूसरों की पीड़ा ही ना समझ सके, ऐसे इंसान होने से क्या फ़ायदा? तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या रामलला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।